हेलो एवरीवन, दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इस बोर्ड की आपको वायरिंग करके दिखाएँगे जो कि हमारा मॉडलर है। और ये दो हमारे फाइव पिन socket हैं, तीन switch और एक indicator लगा हुआ है, ठीक है ना। तो इस switch से ये socket काम करेगा हमारा, इस switch से ये socket, ठीक है। और इससे हम अपना एक बल्ब जलाएंगे और ऊपर है हमारा indicator जो कि हमारा बताएगा कि हमारे बोर्ड में लाइट आ रही है कि नहीं आ रही है, ठीक है। तो दोस्तों ये मॉडलर वाला बोर्ड है हमारा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बताते हैं ये जो हमारा फाइव पिन socket है इसके तीन पॉइंट होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो। तो ये जो आप देख रहे हो इधर की साइड ये हमारा न्यूट्रल पॉइंट है जिस पे लिखा हुआ भी होता है एन, ठीक है। तो सबसे पहले हम इस पर अपना वायर कनेक्ट करने वाले हैं। तो ये हमने एक ब्लैक कलर का वायर का टुकड़ा लिया है, ठीक है। उसके बाद में ये आप देख रहे हो हमारे नीचे की तरफ जो फाइव पिन socket है, जो हमारा न्यूट्रल वाला पॉइंट है, इस पॉइंट पर हम अपने इस वायर को लगाएंगे, ठीक है। इस तरह से आपको वायर को यहाँ पे लगाना है और लगाने के बाद में अच्छे से टाइट करना है। दोस्तों अगर मेरे इस चैनल पर आप आए हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। क्योंकि दोस्तों आप वीडियोस देख लेते हो, ना ही वीडियो को लाइक करते हो ना ही कमेंट करते हो, तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो दोस्तों हमने नीचे की तरफ कनेक्ट कर दिया। उसके बाद में ये जो वायर है इस वायर में हम एक वायर का टुकड़ा और लेंगे ब्लैक कलर का, इसे इसके साथ में जोड़ लेंगे, ठीक है। आपको भी इसी तरह से जोड़ लेना है। उसके बाद में ये जो ऊपर की तरफ हमारा एक फाइव पिन socket है, इसके भी न्यूट्रल वाले पॉइंट पर हम इसे लगाएंगे, ठीक है। दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखिएगा, इस वीडियो को आप अच्छे से देखोगे तो आप किसी भी बोर्ड के कनेक्शन करना आसानी से सीख जाएंगे, ठीक है। तो हमने वायर लिया और इसके बाद में हमने यहाँ पे लगा करके अच्छे से टाइट कर दिया, ठीक है। आप देख सकते हो ये हमारा टाइट हो गया, ठीक है। दोस्तों आपको भी इसी तरह से कर लेना। अब दोस्तों ये हमारा है indicator. Indicator को चलाने के लिए हमें न्यूट्रल भी चाहिए और फेस भी चाहिए। तो अभी हम न्यूट्रल का कनेक्शन कर रहे हैं। तो ये हमारा मेन न्यूट्रल है जिससे हमारे इस बोर्ड में मेन न्यूट्रल आएगा। ये रेड कलर का वायर है, ये हमारा फेस का, ठीक है। तो इसे इसके साथ में जोड़ लेते हैं हम, ठीक है। तो हमने इसे इसके साथ में जोड़ लिया। जोड़ने के बाद में ये हमारा indicator है दोस्तों। तो indicator का जो ऊपर वाला पॉइंट है इस पर हम इसे लगा देंगे, क्योंकि indicator को चलाने के लिए न्यूट्रल और फेस दोनों चाहिए, ठीक है। तो हम इस पर भी अपना न्यूट्रल का कनेक्शन कर देंगे। तो हमने इसे वायर को यहाँ पे लगाया और लगाने के बाद में अच्छे से टाइट करेंगे। दोस्तों वायर को हमेशा आपको अच्छे से लगाना है और एक बार लगाने के बाद में खींच करके देख लेना है आपको कि हमारा अच्छे से लगा है कि नहीं लगा है। तो हमने वायर को यहाँ पे लगाया और लगाने के बाद में हम अच्छे से टाइट कर देंगे। ये दोस्तों इस तरह से आप टाइट कर सकते हो। दोस्तों अगर इस तरह की वीडियोस देखना आपको पसंद है तो मेरे चैनल पर जाकर मेरी और वीडियोस भी आप देख सकते हो। उसके बाद में दोस्तों ये यहाँ न्यूट्रल गया, यहाँ से यहाँ गया, हमारा मेन न्यूट्रल का कनेक्शन हो चुका, ठीक है।
तो न्यूट्रल का कनेक्शन हमारा कंप्लीट है। अब इस switch से ये socket काम करेगा, इस switch से ये socket, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये हमने एक ब्लू कलर का वायर लिया है और ये जो आप देख रहे हो नीचे की तरफ जो हमारा फाइव पिन socket का एक पॉइंट बचा हुआ है, इस पर हम इसे अपने वायर को लगाएंगे। दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखेगा आप, इस वीडियो को देखने के बाद में आप आराम से कनेक्शन करना सीख जाएंगे। तो हमने वायर को लिया और लेन लगाने के बाद में हम अच्छे से इसे यहाँ पे टाइट कर देंगे। ये हमारा टाइट हो गया। अब इस switch से हम इस socket को चलाएंगे अपने। तो इसके जो हम पॉइंट देख रहे हो ऊपर की तरफ है, ये हमारा पॉइंट है, तो इस पर हम इसे लगा देंगे, ठीक है। दोस्तों जो switch का हमारा switch के दो पॉइंट होते हैं, एक नीचे की तरफ एक ऊपर की तरफ। तो अब हमेशा आपको ऊपर की तरफ अपने फाइव पिन socket का कनेक्शन करना है, चाहे आप बल्ब जला रहे हो बल्ब का कनेक्शन कर रहे हो, चाहे अपने फाइव पिन socket का, ठीक है। तो अभी हमारा नीचे की तरफ कनेक्शन हो गया। उसके बाद में ये हमारा ऊपर की तरफ है एक फाइव पिन socket लगा हुआ, तो इसका भी हम कनेक्शन करेंगे। तो इसके भी इस पॉइंट को हम पहले लूज़ कर लेंगे, जो कि हमारा एक बचा हुआ है नीचे की तरफ। इस पर हम इसे वायर को लगा करके अच्छे से टाइट करेंगे। ये हमने वायर को लिया और लेने के बाद में इसे अच्छे से हम टाइट कर देंगे। ये हमारा टाइट हो गया। अब ये दोस्तों हमारा एक switch यहाँ पे लगा हुआ है, इस switch से हमारा ये नीचे की तरफ जो फाइव पिन socket है ये काम करेगा। तो इसके भी हमने ऊपर वाले पॉइंट पर वायर को लगा कर अच्छे से टाइट कर दिया। आपको भी इसी तरह से कर लेना है। ये दोस्तों हमारा टाइट हो गया। अब दोस्तों इस switch से हमारे socket, इससे ये socket. अब दोस्तों एक switch हमारा इसमें खाली है, ये हमारा है बल्ब का, ठीक है। तो जब भी हम अपना बल्ब का कनेक्शन करेंगे तो इसमें अपना वायर लगा लेंगे, ठीक है। तो ये हमारा रेड कलर का वायर है, ठीक है। तो अभी हम इसमें लगाने वाले हैं, क्योंकि अभी हम इस बोर्ड में फेस देने वाले हैं, क्योंकि न्यूट्रल का कनेक्शन हम पहले ही कर चुके हैं। अभी हम करेंगे अपना फेस का कनेक्शन। तो फेस का कनेक्शन करने के लिए दो switch हैं हमारे, तो switch के दोनों पॉइंट पर हमें अपना इस फेस का कनेक्शन करना है। तो हम इसे वायर को यहाँ अच्छे से नाप लेंगे, नापने के बाद में इसे छील लेंगे, ठीक है। आपको भी इस तरह से छील लेना है और अच्छे से इसे कर लेना है, ठीक है, इस तरह से, ताकि ये हमारा अच्छे से लग जाए। तो हमने इसे वायर को थोड़ा लंबा करके छील लिया है। अब ये जो हमारे नीचे की तरफ दोनों पॉइंट हैं switch के बचे हुए, एक एक पॉइंट अभी हमारा बचा हुआ है नीचे की तरफ, तो हमने दोनों को वायर को इस तरह से लिया और हम इसे अच्छे से अब टाइट कर देंगे, ठीक है। ये हमारा टाइट हो गया। अब ये जो दोस्तों इसके बराबर में आप switch देख रहे हैं, ये हमारा बल्ब का है। जब भी हम अपना बल्ब का कनेक्शन करेंगे तो ये जो हमारा ऊपर की तरफ पॉइंट बचा हुआ है, इस पर अपना बल्ब का वायर लगा करके अपना बल्ब चालू कर लेंगे, ठीक है।
फेस हम दे ही चुके हैं। अब उसके बाद में ये आप देख सकते हो, ये हमारा इंडिकेटर है और ये switch है। तो इंडिकेटर को और switch को चलाने के लिए इन्हें भी फेस चाहिए, तो हम इसे वायर को अच्छे से नाप लेंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। तो इसे भी हम इस साइड से इसी तरह से छील लेंगे, पहले अच्छे से माप लेंगे, ये हमने अच्छे से छील लेना है, ठीक है। इस तरह से आपको छील करके और कुछ इस तरह से घुमा करके इसे कर लेना है, ठीक है। दोस्तों मैं अपने चैनल पर इस तरह की वीडियोस बनाता रहता हूं। अगर आपको इस तरह की वीडियोस देखना पसंद है तो मेरे चैनल पर जाकर आप मेरी और वीडियोस भी देख सकते हो, ठीक है। तो हमने इसे वायर को यहाँ से या तो आप इधर से भी लगा सकते हैं या आप इधर से भी लगा सकते हैं। जिस इधर से आपको अच्छा लगे कि हमारा ये वायर अच्छे से लग जाएगा, उधर से आपको वायर को लगा लेना है। तो इधर से हमारा नहीं लग रहा है तो हम इधर से लगाएंगे। ये हमारे switch का लग गया। अब दोस्तों ये हमें इंडिकेटर पर भी देना है अपना फेस और switch पर भी देना है, क्योंकि इंडिकेटर को चलाने के लिए न्यूट्रल फेस दोनों चाहिए। तो न्यूट्रल का कनेक्शन हम पहले ही कर चुके थे और अब हम कर रहे हैं अपना फेस का कनेक्शन, ठीक है। तो हमने इसे यहाँ पे लगा करके अच्छे से टाइट कर दिया। आपको भी इसी तरह से कर लेना है, ठीक है दोस्तों। ये हमारा टाइट हो गया। अब दोस्तों हम ये यहाँ पे फेस गया, यहाँ से यहाँ पे आया, अब यहाँ पे, तो यहाँ पे अब हम अपना मेन न्यूट्रल कनेक्ट करेंगे, ठीक है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे गया, यहाँ से यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम अपना मेन न्यूट्रल कनेक्ट करेंगे। तो ये हमारा रेड कलर का वायर है, ये फेस का वायर है जो कि हमारा मेन है, ठीक है। तो इसे हम छीलेंगे। छीलने के बाद में ये हमारा यहाँ पे इंडिकेटर का जो पॉइंट है यहाँ पे, तो यहीं पर लगा देंगे। यहाँ से हमारा होता हुआ ये सभी को हमारा फेस मिल जाएगा। switch को दोनों switch ऊपर की तरफ है हमारे, नीचे की तरफ, और ऊपर की तरफ है हमारा इंडिकेटर, एक switch है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसे लगा देंगे और लगाने के बाद में हम अच्छे से टाइट कर देंगे। ये दोस्तों न्यूट्रल कनेक्शन हम पहले ही दे चुके थे इसे, अब हमने ये फेस का भी कर दिया। अब दोस्तों देखिए ये हमारा बोर्ड की वायरिंग कंप्लीट है, ये देख सकते हो आप, ठीक है। इस तरह से ये हमारा न्यूट्रल यहाँ पे गया, यहाँ से यहाँ पे, यहाँ से यहाँ, ठीक है। तो न्यूट्रल कनेक्शन कंप्लीट है। और इस साइड से ये socket और इस स्विच से ये socket, ठीक है। तो ये हमारा कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों देखिए ये हमारा इस switch को ऑन करेंगे, ये इस switch को ऑन करेंगे, ये, और इससे हमारा बल्ब जलेगा। ये हमारा इंडिकेटर। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।